नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand की कैबिनेट बैठक आज होंगे कई अहम फैसले। Jharkhand की Hemant सोरेन सरकार की कैबिनेट की बृहस्पतिवार को बैठक होगी। इसमें कई अहम मसलों पर चर्चा होगी। Jharkhand में सत्ताईस फरवरी से बजट सत्र की शुरुआत हो रही है। बता दें, बजट सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस अगले महीना चौबीस मार्च तक चलेगा। Hemant सोरेन की सरकार तीन मार्च दो हज़ार तेईस को अपना बजट पेश करेगी। Jharkhand की संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार का यह आखिरी पूर्ण बजट होगा। अगले साल सरकार सदन में वोट ऑन अकाउंट पेश करेगी। राज्यपाल रमेश बैस के अभिभाषण के साथ सत्ताईस फरवरी को बजट सत्र प्रारंभ होगा। वहीं अट्ठाईस फरवरी को अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव व वाद विवाद होगा। एक मार्च को वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के तृतीय अनुपूरक व्यय विवरण का उपस्थापना किया जाएगा। वहीं दो मार्च को अनुपूरक व्यय पर वाद विवाद और मतदान होगा। तीन मार्च को प्रश्नकाल के बाद सरकार वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट पेश करेगी। Jharkhand में तापमान बढ़ने लगा है। पछुआ हवाओं की वजह से सुबह शाम थोड़ी ठंड है, लेकिन न्यूनतम तापमान में वृद्धि होने लगी है। दो दिन में Ranchi का पारा चार पॉइंट चार डिग्री तक चढ़ गया है। इसकी वजह से दिन में लोगों को धूप की गर्मी अब अच्छी लग रही है। राजधानी Ranchi का अधिकतम तापमान अट्ठाईस डिग्री है, जबकि न्यूनतम तापमान पंद्रह पॉइंट पाँच डिग्री पहुंच गया है। यह सामान्य से चार डिग्री अधिक है। अधिकतम तापमान भी सामान्य से तीन डिग्री अधिक है। बता दें, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के पास स्थित भारत मौसम विज्ञान केंद्र के मौसम केंद्र Ranchi ने बुधवार को बताया है कि पिछले चौबीस घंटे के दौरान राजधानी Ranchi का अधिकतम तापमान में एक पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई, जबकि न्यूनतम तापमान दो पॉइंट पाँच डिग्री बढ़ गया है। जल्द नियोजन नीति बनाने की मांग, युवाओं के भविष्य के साथ हो रहा खिलवाड़। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार से नियोजन नीति बनाने की मांग की है। उन्होंने एक बयान जारी कर कहा है कि Hemant सरकार राज्य के तीस लाख बेरोजगार नौजवानों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। उन्होंने कहा है कि पाँच लाख युवाओं को प्रति वर्ष नौकरी देने का दावा करने वाले रोजगार छीन रहे हैं। बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता का दावा खोखला साबित हो रहा है। सरकार सिर्फ अपनी पीठ थपथपा रही है। सरकार की नीति और नीयत साफ नहीं है। सरकार युवाओं को नौकरी देने में नहीं, नौकरी का सपना दिखाने में विश्वास करती है। विज्ञापन निकाल कर रद्द किया जाता है। सरकार अनुबंध कर्मियों पर भी कहर बरपा रही है। युवाओं का धैर्य खत्म हो रहा है। अनुबंध पारा मेडिकल कर्मियों की सुध नहीं ले रही सरकार। अस्थायीकरण की मांग को लेकर अनुबंध पारा मेडिकल कर्मियों की हड़ताल जारी है। साथ ही इनका राजभवन के समक्ष धरना लगातार तेईसवें दिन और अनशन सोलहवें दिन जारी रहा। अभी तक इनके साथ न तो वार्ता हुई है और न ही अस्पताल में सेवा नहीं देने पर कोई कार्रवाई ही हुई है। इनकी हड़ताल से स्वास्थ्य सेवाएं लगातार प्रभावित हो रही है। सबसे अधिक प्रभाव बच्चे के टीकाकरण पर पड़ रहा है।
प्रत्येक माह नौ तारीख को मातृ शिशु जननी सुरक्षा कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। इस कार्यक्रम के तहत गर्भवती माताओं की जांच हर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कराई जाती है। बता दें, गुरुवार को आयोजित होने वाला यह कार्यक्रम भी प्रभावित होने की संभावना है। वहीं अनुबंध कर्मियों के अनुसार वे हर दिन उम्मीद करते हैं कि शाम तक कोई निर्णय होगा, लेकिन उन्हें निराशा ही हाथ लगती है। निजी क्षेत्र में अस्थायी लोगों की नौकरी सुनिश्चित करने के लिए विशेष समिति। राज्य में निजी क्षेत्र में स्थानीय लोगों को नौकरी सुनिश्चित करने संबंधी निर्देश को लेकर गठित विधानसभा की विशेष समिति दस से बारह फरवरी तक गोड्डा और देवघर का दौरा करेगी। इस दौरान समिति के सदस्य विभागीय अधिकारियों के साथ साथ जिले के मुख्य नियोक्ता, संबंधित कंपनियों के प्रतिनिधि समेत चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रतिनिधियों से मुलाकात करेंगे। बता दें, विधानसभा सचिवालय के उप सचिव एस सिराज वजीह बंटी ने इससे संबंधी सूचनाएं संबंधित जिलों को भेज दी है। उल्लेखनीय है कि विधानसभा के शीतकालीन सत्र में गिरिडीह के झामुमो विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने सवाल पर विशेष समिति का गठन करने का निर्देश दिया गया था। cm Hemant का आदेश, Jharkhand की बेटी के साथ अमानवीय व्यवहार करने वालों के खिलाफ करे सख्त कार्रवाई। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सिमडेगा निवासी चौदह वर्षीय बच्ची के साथ किए गए अमानवीय व्यवहार को गंभीरता से लिया है। उन्होंने सिमडेगा के उपायुक्त और Jharkhand पुलिस को मामले में एफ I R दर्ज कर सख्त कार्रवाई करने, बच्ची को चिकित्सीय सुविधा उपलब्ध कराने, सकुशल राज्य में वापसी, उसे शिक्षा तथा सरकारी योजनाओं से जोड़ते हुए सूचित करने का आदेश दिया है। मुख्यमंत्री ने राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग और हरियाणा सरकार से आग्रह भी किया है कि इस गंभीर मामले को संज्ञान में लेकर लड़की को उसके परिवार में वापस लाने के लिए आवश्यक सहायता प्रदान करें। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद उपायुक्त ने अवगत कराया है कि मामले को संज्ञान में लिया गया है। गढ़वा में छात्रा के साथ अश्लील बात करने के मामले में दो टीचर्स होंगे बर्खास्त। गढ़वा के खरौंधी प्रखंड क्षेत्र की नौवीं की छात्रा के साथ अश्लील ऑडियो वायरल होने के बाद दो आरोपी सहायक शिक्षक बर्खास्त होंगे। दोनों शिक्षक के खिलाफ पॉक्सो एक्ट सहित अन्य धाराएं लगाते हुए मामला दर्ज किया गया है। इस मामले में डी सी के निर्देश पर जिला शिक्षा अधीक्षक मिथिलेश केरकेट्टा ने दोनों सहायक शिक्षक को बर्खास्त करने का निर्देश प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को दिया है। बता दें, नियमानुसार पारा शिक्षकों को ग्राम शिक्षा समिति ही हटा सकती है, इसलिए डी एस सी ने बी ई ओ को निर्देश दिया है कि वे तीन दिनों के अंदर समिति की बैठक आयोजित कर दोनों आरोपी सहायक शिक्षक को सेवा मुक्त करने को कहा। बताया जाता है कि दोनों आरोपी शिक्षक घटना के बाद से ही फरार हो गए हैं। इधर इस मामले के कारण स्कूल में पढ़ाई बाधित हो गई है। बुधवार आठ फरवरी दो हज़ार तेईस को विद्यालय में मात्र पाँच विद्यार्थी ही पहुंचे, इसमें से एक भी छात्राएं नहीं थी।
अंतर जिला अंडर नाइनटीन महिला क्रिकेट प्रतियोगिता के लिए Ranchi टीम का चयन। Jharkhand राज्य क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित अंतर जिला अंडर नाइनटीन महिला क्रिकेट प्रतियोगिता के लिए Ranchi टीम का चयन किया गया है। चयन प्रक्रिया ट्रायल कम मैच के आधार पर की गई। शुक्रवार को टीम बोकारो के लिए रवाना होगी। Ranchi का पहला मैच शनिवार को सिमडेगा से होगा। बता दें, टीम में चयनित खिलाड़ी में सैपी कुमारी, श्रेया झा, अमीषा परमान शामिल हैं। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को अब ऑनलाइन आवेदन पर ही मिलेगी छुट्टी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को अब लिखित आवेदन पर अवकाश नहीं मिलेगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने लीव मैनेजमेंट मॉड्यूल से ही शिक्षकों को छुट्टी देने का निर्णय लिया है। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों को मंगलवार को निर्देश जारी किया। बता दें, लीव मैनेजमेंट मॉड्यूल को ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर लाइव कर दिया गया है। यह मॉड्यूल सभी पदाधिकारियों, प्रधानाध्यापकों और शिक्षकों की छुट्टी के लिए ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अनुमति देगा। इसमें छुट्टी की पात्रता से संबंधित पूरी जानकारी होगी। छुट्टी के लिए ऑनलाइन आवेदन पर संबंधित प्रधानाध्यापक या पदाधिकारी अपनी मुहर लगाएंगे। शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने सभी डी ई ओ, डी एस ई को निर्देश दिया है कि पत्र जारी करने की तिथि राज्य के सभी पदाधिकारियों, प्रधानाध्यापकों व शिक्षकों को सिर्फ लीव मैनेजमेंट मॉड्यूल के माध्यम से छुट्टी के लिए आवेदन करते हुए अवकाश प्राप्त करना होगा। Jharkhand में अभी नहीं होगा निकाय चुनाव। Jharkhand में निकाय व नगरपालिका चुनाव के फिलहाल आसार नहीं है। इससे संबंधित मामला सुप्रीम कोर्ट में है। बता दें, राज्य सरकार ने निकाय चुनाव में ओ बी सी आरक्षण को लेकर सर्वोच्च न्यायालय में जवाब दाखिल कर दिया है। मुख्य सचिव द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में दाखिल प्रति शपथ पत्र में कहा गया है कि राज्य सरकार सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेश के आलोक में ही राज्य में निकाय चुनाव कराएगी। बता दें, गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी द्वारा दायर अवमाननावाद मामले में सर्वोच्च न्यायालय में दाखिल प्रति शपथ पत्र में सरकार ने कहा है कि राज्य में निकाय चुनाव की प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। देश का पहला डिजिटल खिलाड़ी पोर्टल Jharkhand में लॉन्च। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Jharkhand को खेल की नर्सरी बनाने के लक्ष्य के साथ खेल और खिलाड़ियों के संपूर्ण विकास के लिए जोहार खिलाड़ी स्पोर्ट इंटीग्रेटेड पोर्टल की शुरुआत की है। इसके तहत Jharkhand स्पोर्ट डिजिटाइजेशन सोच के साथ यह पहला ऐसा पोर्टल देश में रखा है जो राज्य के प्रतिभाशाली और मेहनती खिलाड़ियों के हुनर को और तराशने का प्रयास करेगा। मुख्यमंत्री द्वारा शुरू किया गया यह पोर्टल स्पोर्ट डिजिटलाइजेशन की सोच को मजबूत आधार देता है। एक ही पोर्टल पर खिलाड़ी, प्रशिक्षक, रेफरी, सभी खेल अकादमी, खेल मैदान, खेल स्टेडियम की जानकारी उपलब्ध है। वहीं पोर्टल पर भविष्य में राज्य में आयोजित होने वाले राज्य और जिला स्तरीय प्रतियोगिता की जानकारी भी मिल सकेगी।
Ranchi के मोराबादी मैदान में पाँच मार्च को आदिवासी बचाओ महारैली। Jharkhand की राजधानी Ranchi के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में पाँच मार्च को आदिवासी बचाओ महारैली का आयोजन किया गया है। महारैली को सफल बनाने के लिए अभी से जनसंपर्क अभियान तेज कर दिया गया है। इस निमित्त आदिवासी समन्वय समिति के बैनर तले धुमकुड़िया सभागार करमटोली में विभिन्न आदिवासी संगठनों के प्रतिनिधियों की बैठक हुई। बैठक में महारैली की तैयारी पर चर्चा हुई। बता दें, आदिवासी संगठन के नेताओं ने कहा है कि आदिवासी बचाओ महारैली की सफलता के लिए जनसंपर्क अभियान प्रचार प्रसार को तेज करना होगा। लक्ष्मी नारायण मुंडा ने कहा है कि पाँच मार्च की महारैली आदिवासियत को बचाने और आदिवासी विरोधी ताकतों के खिलाफ हल्ला बोलने की रैली है। लोबिन की चेतावनी, चार मार्च को प्रमंडलीय सम्मेलन तो चौबीस फरवरी को बंद रहेगा Jharkhand. बोरियो से झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम अपनी ही सरकार के खिलाफ हमलावर हैं। कभी उन्होंने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर मुद्दे पर राज्य सरकार को घेरा तो कभी नियोजन नीति पर। बता दें, हाल ही में वे पारसनाथ पहाड़ी वाले विवाद को लेकर कहा है कि पारसनाथ आदिवासियों का है। साथ ही उन्होंने आंदोलन की चेतावनी देते हुए कहा है कि चार मार्च को हजारीबाग में प्रमंडलीय सम्मेलन होगा। वहीं तेरह चौदह मार्च को विधानसभा के समक्ष धरना और पंद्रह मार्च को विधानसभा घेराव किया जाएगा। वहीं अठारह मार्च को राजधानी Ranchi में रैली होगी, जबकि इक्कीस और बाईस फरवरी को पारसनाथ में आदिवासियों का जुटान होगा। उन्होंने कहा है कि पारसनाथ आदिवासियों का मरांग बुरु स्थल था और रहेगा। लोबिन हेम्ब्रम ने कुछ दिन पहले ही Jharkhand बंद का ऐलान किया था। उन्होंने कहा था कि कुछ लोग मुझे पार्टी से निष्कासित करने की बात कर रहे हैं, लेकिन मुझे पार्टी से निकाल सकते हैं, माटी से नहीं। उन्होंने कहा है कि मैं उन्हीं बातों को उठा रहा हूं जो चुनाव के दौरान जनता से किए गए थे। निशिकांत दुबे ने लिखी चिट्ठी, राहुल गांधी के खिलाफ हो अवमाननावाद की कार्रवाई। भारतीय जनता पार्टी के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और सांसद राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। डॉक्टर दुबे ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को एक पत्र लिखा है, जिसमें कहा गया है कि राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कई आरोप लगाए हैं। इसके समर्थन में उन्होंने कोई सबूत नहीं दिया। राहुल गांधी का यह कृत्य प्रधानमंत्री ही नहीं, सदन की भी अवमानना है। निशिकांत दुबे ने एक पेज की अपनी चिट्ठी में rules of procedure and conduct of business in Lok Sabha के रूल दो सौ तेईस के तहत सांसद राहुल गांधी के खिलाफ प्रिविलेजन नोटिस दिया है। इसमें उन्होंने कहा है कि कांग्रेस सांसद ने सदन में प्रधानमंत्री के खिलाफ गुमराह करने वाले पीएम को अपमानित किया है। उन्होंने असंसदीय और अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल भी किया है।
बुढ़ा पहाड़ के ग्रामीणों को रोजगार से जोड़ने की प्रक्रिया शुरू। बुढ़ा पहाड़ में ग्रामीणों को रोजगार से जोड़ने और रोजगार की सुविधा प्रदान करने के लिए Jharkhand पुलिस छह घोड़े की खरीद करेगी। इस दिशा में Jharkhand जगुआर ने तैयारी शुरू कर दी है। घोड़े की खरीदारी के बाद से बुढ़ा पहाड़ में रहने वाले छह ग्रामीणों को सौंपा जाएगा। ग्रामीणों के चयन के लिए उनका आधार कार्ड भी मांग लिया जाएगा। पुलिस अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार पहाड़ के ऊपर सुरक्षा कैंप में जो जवान रहते हैं उनके पास अभी खाने सहित अन्य सामान हेलीकॉप्टर के माध्यम से पहुंचाए जाते हैं। इसके अलावा ग्रामीण अभी जो माथा या कंधे पर सामान ढोकर ऊपर ले जाते हैं उन्हें दो हज़ार रुपये की दर से भुगतान भी किया जाता है। अमृत भारत स्टेशन के तहत Jharkhand के संतावन स्टेशन होंगे विकसित। केंद्रीय रेल बजट में अमृत भारत स्टेशन के तहत राज्य के संतावन स्टेशनों को विकसित किया जाएगा। सभी चयनित रेलवे स्टेशनों में फुट ओवरब्रिज, रिटायरिंग रूम, शौचालय, foot plaza, water purifier, escalator lift, दिव्यांगों के लिए सीढ़ी, बड़ी पार्किंग और रेलवे स्टेशन के आसपास सौंदर्यीकरण का काम किया जाएगा। इसमें बलसरिंग, बानो, बाड़ा, जामदा जंक्शन, बरकाखाना, बासुकीनाथ, भागा, बोकारो स्टील सिटी, चाईबासा, चक्रधरपुर, चांडिल, चंद्रपुरा, डाल्टनगंज, डंगवापोस शामिल हैं। Jharkhand के सात हज़ार पाँच सौ सरकारी स्कूलों में शुरू होगी पूर्व बालपन कक्षा। Jharkhand के पचहत्तर सौ सरकारी विद्यालयों में पूर्व बालपन प्ले ग्रुप शिक्षा के नाम से नई योजना शुरू की जाएगी। इन विद्यालयों में शिक्षा विभाग द्वारा पूर्व प्राथमिक शिक्षा संचालित की जाती है। बता दें, इन विद्यालयों में प्ले ग्रुप की कक्षा के अनुरूप संसाधन उपलब्ध कराया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा विद्यालयों में पठन पाठन के लिए सामग्री, खेलकूद के सामान, वर्ग कक्षा के लिए फर्नीचर, क्लासरूम में पेंटिंग की व्यवस्था कराई जाएगी। पचहत्तर सौ विद्यालयों में चार सौ चौवालीस विद्यालयों के लिए केंद्र सरकार द्वारा राशि उपलब्ध कराई गई है। इन विद्यालयों को संसाधन युक्त करने का कार्य चल रहा है। रामगढ़ में मंत्री बन्ना गुप्ता और सत्यानंद भोक्ता को युवाओं का झेलना पड़ा विरोध। यू पी ए समर्थित कांग्रेस प्रत्याशी बजरंग महतो के नामांकन के मौके पर रामगढ़ पहुंचे राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता एवं श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता को युवाओं के विरोध का सामना करना पड़ा। युवा नियोजन नीति नहीं बनने एवं रोजगार नहीं मिलने से नाराज थे। युवाओं ने प्रखंड कार्यालय के समक्ष सड़क से मुड़ने के क्रम में मंत्री बन्ना गुप्ता के वाहन के सामने आकर नारेबाजी करने लगे। बड़ी मुश्किल से सुरक्षा कर्मियों ने युवाओं को हटाया। साथ ही सत्यानंद भोक्ता को उतर कर जाने के क्रम में युवा चिल्ला चिल्ला कर कहने लगे कि शासन बदला प्रशासन बदला, लेकिन नहीं बदली लोगों की हालात और नहीं मिला रोजगार।
पलामू में बगैर अनुमति जुलूस निकालने पर होगी कार्रवाई, रात दस बजे के बाद डी जे बंद। पलामू में अब बिना अनुमति के जुलूस निकालने और धरना प्रदर्शन करने वालों की अब खैर नहीं। जिला प्रशासन ऐसा करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने को ठानी है। किसी भी तरह का जुलूस निकालने एवं धरना प्रदर्शन करने वालों के साथ डी जे बजाने के लिए तय नियम एवं शर्तों का अनुपालन करना भी सुनिश्चित करना होगा। डी सी अंजनेयुलु दोड्डे इस मामले को लेकर गंभीर हैं। उन्होंने सदर अनुमंडल पदाधिकारी को बगैर अनुमति के जुलूस निकालने वालों लोगों पर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। देश विदेश के पर्यटकों को इटखोरी मंदिर के इतिहास को जानने का मिलेगा मौका। उन्नीस फरवरी दो हज़ार तेईस से शुरू हो रही तीन दिवसीय राजकीय इटखोरी महोत्सव में आने वाले देशी और विदेशी पर्यटकों को मंदिर से जुड़े इतिहास को जानने का मौका मिलेगा। बता दें, यहाँ के म्यूजियम में रखे प्राचीन काल के अवशेषों को देखकर मंदिर के इतिहास को जान सकेंगे। म्यूजियम में पाल वंश काल का अवशेष है। इनमें सनातन, बौद्ध एवं जैन धर्म की प्रतिमाएं हैं। म्यूजियम में मंदिर के अवशेष के साथ साथ खंडित मूर्तियां रखी हुई हैं। सभी में आकर्षण कलाकृति उत्कृष्ट है। म्यूजियम में रखे पुरातात्विक अवशेष नौवीं से बारहवीं सदी का है। महोत्सव को देखते हुए सभी की सफाई की जा रही है। बाहर से आने वाले पर्यटक इन्हें देखकर इस क्षेत्र की महत्ता और इतिहास को जान सकेंगे। गढ़वा में सोन कन्हर परियोजना से सूखे जलाशयों में आएगी जान। सुखाड़ व समय पर बारिश नहीं होने की वजह से प्रभावित गढ़वा जिले के तीन सौ छियासठ छोटे व बड़े जलाशयों के दिन बदलने वाले हैं। बता दें, सोन कन्हर अंडरग्राउंड पाइपलाइन परियोजना से गढ़वा जिले की बाईस हजार हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी। बारह सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की लागत से इस योजना को पूरा किया जाना है। साल दो हज़ार उन्नीस में शुरू की गई इस योजना को मार्च दो हज़ार बाईस तक पूरा करना था, लेकिन कोरोना काल की वजह से काम प्रभावित हुआ। अब इस कार्य को तीस जून दो हज़ार चौबीस तक पूरा करने का समय तय किया गया है। वर्तमान में इस योजना का करीब पचास प्रतिशत कार्य पूर्ण कर लिया गया। एल एन टी नामक कंपनी इस कार्य को पूरा कर रही है। झरिया से हटाए जाएंगे एक लाख चार हजार नौ सौ छियालीस लोग, दिया जाएगा मुआवजा। Jharkhand के धनबाद जिला में स्थित झरिया के पंद्रह हजार चार सौ पच्चीस परिवारों को हटाया जाएगा। विस्थापित होने वाले परिवारों को भूमि अधिग्रहण कानून दो हज़ार तेरह के तहत मुआवजा का भुगतान भी किया जाएगा। केंद्रीय कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक में झरिया मास्टर प्लान के क्रियान्वयन को मंजूरी दी गई। केंद्रीय कैबिनेट सचिव राजीव गौबा की अध्यक्षता में यह बैठक हुई है। बता दें, बैठक में झरिया के लोगों के पुनर्वास पर एक्सपर्ट कमेटी की ड्राफ्ट रिपोर्ट को केंद्रीय कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक में मंजूर कर लिया गया है।
रेलवे ने चौदहवीं बार जीता खिताब। रेलवे ने जे एस सी ए स्टेडियम Ranchi में खेले गए सीनियर महिला एक दिवसीय ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट का चौदहवीं बार खिताब जीत लिया है। मंगलवार को खेले गए फाइनल में मुकाबले में कर्नाटक की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ चौंसठ रन का लक्ष्य रखा। जवाब में रेलवे ने सैंतालीस पॉइंट तीन ओवर में छह विकेट पर एक सौ उनहत्तर रन बनाकर जीत दर्ज की है। कृषि बाजार शुल्क के खिलाफ व्यापारी पंद्रह फरवरी से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर। Federation of Jharkhand chamber of commerce and industries के बैनर तले बुधवार को मोराबादी में हुई राज्य स्तरीय बैठक में शामिल होने वाले सभी थोक व्यापारी ने बुधवार को अपना कृषि व्यवसाय पूरी तरह बंद रखा। अनुमान लगाया जा रहा है कि राज्य भर में एक दिन की बंदी से करीब सौ करोड़ के कारोबार का नुकसान हुआ। व्यापारियों ने एकजुट होकर कहा है कि कृषि उत्पाद की खरीद बिक्री पर सरकार की ओर से दो प्रतिशत कृषि बाजार शुल्क लगाया गया, जो पूरी तरह से तानाशाही और अफसरशाही का रूप है। अमृतसर पहुंचे मुख्यमंत्री Hemant सोरेन, स्वर्ण मंदिर में माथा टेका। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन पंजाब दौरे पर हैं। इस दौरान बुधवार को वे अमृतसर पहुंचे। अमृतसर में उन्होंने हरमंदिर साहिब में माथा टेका। उन्होंने राज्य और राज्यवासियों की खुशहाली की कामना की। मुख्यमंत्री ने ईश्वर का धन्यवाद किया और सभी की भलाई के लिए प्रार्थना की। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.